हेलो, नमस्कार। आज हम पढ़ेंगे सिंधु घाटी सभ्यता का पार्ट टू, जिसमें हम आज पढ़ेंगे मोहनजोदड़ो, लोथल, चन्हुदडो के बारे में विस्तृत जानकारी। इससे पहले आप चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी पास में घंटे का निशान दिखाई दे रहा है उसको दबाएँ ताकि आने वाले सभी नए वीडियोज़ आपको मिलते रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। हम शुरुआत करते हैं महत्वपूर्ण टॉपिक सिंधु घाटी सभ्यता में। सिंधु घाटी सभ्यता का एक महत्वपूर्ण क्षेत्र मोहनजोदड़ो, जिसके बारे में हम विस्तृत जानकारी प्राप्त करेंगे। मोहनजोदड़ो वर्तमान में पाकिस्तान के सिंध प्रांत में लरकाना जिले में है, जिसकी खोज 1922 में राखल दास बनर्जी द्वारा की गई थी। मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला और मोहनजोदड़ो सिंधी भाषा का शब्द है। मोहनजोदड़ो की वर्तमान में जो स्थिति है वो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में और सिंधु नदी के दाएँ तरफ बसा हुआ ये शहर था। मोहनजोदड़ो सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे विकसित नगर तथा सबसे विस्तृत नगर था। मोहनजोदड़ो में सभी सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती है। इस पद्धति को ऑक्सफोर्ड सर्कस चैनल या सर चेस बोर्ड सिस्टम या ग्रिड पद्धति कहते हैं। इस ग्रिड पद्धति के आधार पर वर्तमान में चंडीगढ़ शहर बसा हुआ है। इस पद्धति में घरों के दरवाजे मुख्य सड़क की ओर ना होकर गली की सड़क की ओर होते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं, सभी मुख्य सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती है तथा एक चौराहे का निर्माण करती है और जो भी घरों के दरवाजे हैं वो गली की सड़क की तरफ खुलते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि मोहनजोदड़ो में उत्खनन के दौरान प्राप्त क्या क्या चीज़ें प्राप्त हुई, उसके बारे में हम विस्तृत जानकारी प्राप्त करेंगे। मोहनजोदड़ो में एक विशाल स्नानागृह प्राप्त हुआ जिसके तीन तरफ कमरे बने हुए थे। इसको देखकर इतिहासकारों ने अनुमान लगाया कि यह जो विशाल स्नानागृह था उसका प्रयोग धार्मिक अनुष्ठान में किया जाता था। मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ी इमारत प्राप्त हुई है वो है अन्नागार। मोहनजोदड़ो से एक योगी की मूर्ति भी प्राप्त हुई है जिसके चारों तरफ पशुओं का अंकन है तथा सामने एक त्रिशूल जैसी आकृति है। इसको देखकर इतिहासकारों ने अनुमान लगाया है कि यह मूर्ति पशुपतिनाथ की हो सकती है। इसी मूर्ति के बारे में सर जॉन मार्शल ने ये कहा कि ये आद्य शिव की मूर्ति है। मोहनजोदड़ो के उत्खनन में अन्य चीज़ें भी प्राप्त हुई है जिसमें लाल सूती कपड़ा है, कांस्य की नर्तकी की मूर्ति है, उस्तरा है, पक्की ईंटों के आवास, ये सभी महत्वपूर्ण अवशेष प्राप्त हुए हैं मोहनजोदड़ो में।
इसके अलावा आपको बता दें कि मोहनजोदड़ो का व्यापार मेसोपोटामिया से था। इसका अनुमान वहाँ से प्राप्त मेसोपोटामिया की मोहरों से लगाया जा सकता है। मोहनजोदड़ो के बारे में आपने देख लिया था कि इसकी खोज राखल दास बनर्जी द्वारा की गई थी और 1922 में इसकी खोज हुई थी और पाकिस्तान के सिंध प्रांत में यह स्थित है वर्तमान में। इसके बाद हम बढ़ते हैं लोथल, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता का एक महत्वपूर्ण नगर था। लोथल का भी अर्थ होता है मृतकों का टीला, जो गुजरात के अहमदाबाद में है वर्तमान में। और उस समय भोगवा नदी के किनारे बसा हुआ एक नहर नगर था, जिसकी खोज उन्नीस सौ सत्तावन में एस आर राव के द्वारा की गई थी। यह एक महत्वपूर्ण व्यापारिक नगर था। लोथल में एक बंदरगाह प्राप्त हुआ है, बंदरगाह के अवशेष प्राप्त हुए हैं, जिसे जहाजों में माल चढ़ाया या उतारा जाता था, जिसे अंग्रेजी में बंदरगाह को डॉकयार्ड या गोदीबाड़े कहते हैं। लोथल से फारस की मोहरें प्राप्त हुई है और जो भी लोथल में दो नगर प्राप्त हुए हैं, दुर्गी की रहते हैं, यानी कि उनके चारों तरफ दीवार बनाई हुई है। और लोथल में उत्खनन के दौरान एक घोड़े की मूर्ति, वहाँ से मनके बनाने का कारखाना, हाथी दांत का बना हुआ स्केल प्राप्त हुआ है। इसके बाद हम बता दें आपको कि लोथल एक इस सभ्यता का प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का केंद्र था। तो आपको बता दें कि लोथल की खोज उन्नीस सौ सत्तावन में एस आर राव द्वारा की गई थी और ये एक महत्वपूर्ण व्यापारिक नगर था। उसके बाद हम बढ़ते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का अगला महत्वपूर्ण क्षेत्र चन्हुदड़ो, जिसकी स्थिति पाकिस्तान के सिंध प्रांत में सिंध सिंधु नदी के किनारे है, जिसकी खोज 1931 में एन जी मजूमदार द्वारा की गई थी और इसका विस्तृत उत्खनन 1935 में मेक ने किया था। आपको बता दें कि खोज तो 1931 में एन जी मजूमदार द्वारा की गई थी, लेकिन इसका उत्खनन जो प्रारंभ हुआ 1935 में। उत्खनन में हम प्राप्त चीज़ों से ये अनुमान लगाया गया कि चन्हुदड़ो के लोग कुशल कारीगर थे, जो मनके तथा सीप से मुद्राएं बनाए थे, मुद्राओं का निर्माण करते थे। चन्हुदड़ो से हड़प्पाकालीन के अतिरिक्त प्राग हड़प्पा का युग की झुकर जाकर संस्कृति के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। यहाँ से एक अदर राज, जिसे अंग्रेजी में लिपस्टिक कहते हैं, उसके साक्ष्य भी मिले हैं और एक श्रृंगार पेटी भी मिली है, जिसे अंग्रेजी में वेनिट बॉक्स कहते हैं, और यहाँ से चावल व बाजरा के अवशेष भी मिले हैं। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करना ना भूलें।